47 देखो इसका अभी limit निकालना है यहाँ भी वही हाल है limit x tends to 2 यहाँ देखना 1 by x minus 2 यहाँ पर देखो minus 2 इन 2 में 2 x minus 3 है और by में x common करोगे तो आपका बच जाएगा यहाँ पर कितना x square minus 3 x plus 2 अब इसका factor करेंगे तो पहले इसको लिखते हैं limit x tends to 2 1 by x minus 2 और minus का 2 इन 2 2 x minus 3 ठीक है और by में यहाँ देखो x common की है अंदर देखो x square minus का 2 x minus का x plus का 2 ठीक है आगे solve करते हैं अंदर limit x tends to 2 1 by x minus 2 और minus 2 इन 2 2 x minus 3 और by में x अंदर करेंगे common x अंदर x common होगा ना आपका शेल यह तो x common करते हैं x minus 2 बचेगा ठीक है और फिर यहाँ पर minus 1 common करते हैं x minus 2 बचेगा ठीक है अब देखें limit x tends to 2 1 by x minus 2 minus 2 into 2 x minus 3 और by में आपका हो जागा limit x tends to 2 1 by x minus 2 यहाँ पर देखो क्या आजागा LCM का x into x minus 1 x into x minus 1 अच्छा यहाँ पर देखो अब यहाँ पर आजागा x into x minus 1 और minus में 2 into 2 x minus 3 इन हो जागा आपका चलो आगे solve करते हैं limit x tends to 2 1 by x minus 2 तीक है अच्छा उपर into करो तो उपर into करो गता आगा x square x square minus का x और minus का 4x plus का 6 और into by में है x into x minus 1 चलो आगे solve करते हैं उपर ता आपका हो जाएगा यहाँ पर limit x tends to 2 1 by x minus 2 अच्छा और bracket के अंदर फिर उपर देखो x square minus का 5x plus का 6 और by में x into x minus 1 अब इसका factor करेंगे न limit x tends to 2 1 by x minus 2 उपर factor तोड़ते हैं हो जाएगा x square minus का 3x minus का 2x plus का 6 और by में x into x minus 1 चलो उपर solve करते हैं आपका तो हो जाएगा है हापे limit x tends to 2 1 by x minus 2 और फिर यहाँ देखो common करेंगे न दो-दो term में तो x common होगा तो x minus 3 फिर minus 2 common होगा तो x minus 3 और by में जो है वो तो रहाएगा x into x minus 1 limit x tends to 0 x tends to 2 1 by x minus 2 उपर देखो न आप common कर लो किसको common करोगे तो x minus 3 को तो बच जाएगा x और बच जाएगा 2 और by में है x into x minus 1 ठीक है? तो देखो न x minus 2 x minus 2 कट गया न अब जो बच गया उसमें 2 put कर देंगे तो 2 minus 3 by में 2 bracket में 2 minus 1 ठीक है? उपर minus 1 और नीचे 2 into 1 यानि कि minus का 1 by 2 यहाँ से इसका limit निकल गया समझ गया?